Hello friends, welcome to Examyug. Friends, आज हम बताने वाले हैं आपको कि अगर आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आपको अगर डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोलता है और डॉक्यूमेंट में अगर बोलता है कि आप फ़ोटो अपलोड करिए, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो अपलोड करिए और फ़ोटो के साथ सिग्नेचर और Thumb अपलोड करिए, तो हम आज सीखने वाले हैं कि आप फ़ोटो, Thumb और सिग्नेचर किस तरह से आप अपलोड करेंगे। अपलोड करने से पहले आप उसको किस तरह से मैनेज करेंगे, कहाँ पे रखेंगे। तो आपको क्या करना है कि फ़ोटो, Thumb और सिग्नेचर आपको एक पेपर में करके, और जो स्कैनर होता है, आजकल के स्कैनर होते हैं, जैसे कि अगर एचपी की बात करें तो एचपी में M one zero zero five M F P जो प्रिंटर होता है इसमें इनबिल्ट रहता है, स्कैनर इनबिल्ट रहता है। तो आप स्कैनर पे ये चीज लगा दीजिए। डॉक्यूमेंट लगाने के बाद आपको ओपन करना है, एमएस पेंट ओपन करना है, ठीक है। तो विंडो आर प्रेस करिए और एमएस पेंट पे क्लिक करिए, एमएस पेंट ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपने अभी जो डॉक्यूमेंट है, फोटो, पासपोर्ट साइज की फोटो, सिग्नेचर, Thumb अभी कहाँ रखा हुआ है, स्कैनर के अंदर रखा हुआ है। अब वो स्कैन कैसे होगा, ठीक है। तो स्कैन कैसे होगा, आप यहाँ पर क्लिक करिए, कहाँ पे, आप यहाँ पर क्लिक करिए इस मेनू पे पेंट के, और यहाँ पर जाइए, क्या ऑप्शन लिखा हुआ है, फ्रॉम स्कैनर और कैमरा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है ना। इसके बाद आपके पास कौन सा प्रिंटर लगा हुआ है, जैसे हमारे पास जो प्रिंटर लगा हुआ है तो एचपी का है M one zero zero five M F P printer लगा हुआ है, लेजर प्रिंटर है। इसको हमने किया, सेलेक्ट किया और ओके किया, ठीक है ना। अब आपको रेजुलेशन कितना चाहिए, आप अगर आपको रेजुलेशन ज़्यादा बढ़ाना है तो आप यहाँ पर क्लिक करिए, adjust the quality of the scanned picture, आप यहाँ पे क्लिक करिए। अगर आप यहाँ पे बाय डिफॉल्ट कितना रहा है, 75 सेट है, तो आप यहाँ पे अगर 300 कर देंगे, 300 कर देंगे, तो जो इसकी जो क्वालिटी है पिक्चर की बहुत अच्छी आएगी, ओके। और यहाँ पर आप स्कैन पे क्लिक कर दीजिए। स्कैन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा कुछ मिनट, कुछ सेकंड ये टाइम लेगा। यहाँ पे देखिए ये प्रोसेस चल रही है, यहाँ पे नीचे देखिए प्रोसेस चल रही है। अभी आपका जो फोटो है, सिग्नेचर है, Thumb अभी क्या हो रहा है, स्कैन हो रहा है। अगर हम वहां पर 300 पिक्सल न किए होते, वही 75-70 किए होते तो इतना समय न लगता, ठीक है, वो जल्दी हो जाता। क्योंकि आपको ज़्यादा पिक्सल में चाहिए, यानी कि ज़्यादा क्लियरिटी अगर आपको चाहिए तो आपने वहां पे कितना बढ़ा दिया, 300 कर दिया। तो अब आपकी जो पिक्चर जो आपने स्कैन के लिए डॉक्यूमेंट लगाया हुआ है, प्रिंटर में लगाया हुआ है, तो उसकी जो क्वालिटी है बहुत बढ़िया आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस अभी चलने वाला है, ये लास्ट हो रहा है, लगभग 80% हो चुका है, ये 90% हो गया और ये खत्म, जस्ट खत्म ही होने वाला है। ये 100 परसेंट हो गया। अब आपको यहाँ पे डिस्प्ले दिखाई देने लगा। ये देखिए यहाँ पर ये फ़ोटो आपकी आ गई। यहाँ पे फ़ोटो आ गई, सिग्नेचर आ गया, थंब आ गया। अब इनको अगर आपको अलग अलग रखना है या एक ही फ़ोटो में आपको तीनों चीज़ें चाहिए, ठीक है, तो कैसे कर सकते हैं? देखिए, एक नया पेंट खोलिए। नया पेंट ओपन करने के लिए विंडो आर प्रेस करिए और यहाँ पे M S P A I N T M S paint type करिए। विंडो एन नहीं, विंडो प्लस आर, तो विंडो प्लस आर से रन ओपन होता है। तो यहाँ पे हमने क्या ओपन किया, एम एस पेंट ओपन किया और एम एस पेंट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, रखना इस फोटो को क्या करिए, सेलेक्ट करिए। यहाँ पे हमने क्लिक किया और ये यहाँ से आप सेलेक्ट करिए ऐसे, ये क्रॉप, ये क्या है, सेलेक्ट करिए यहाँ से, ये हमने सेलेक्ट किया और ये सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल एक्स, कंट्रोल एक्स क्या हो गया, कट हो गया। अब जो नया आपने ओपन किया था यहीं पे कर दीजिए, पेस्ट कर दीजिए इसको, ये देखिए पेस्ट हो गया। अगर आपको इसको क्या करना है, छोटा करना है, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा इसको ये इतना छोटा कर दीजिए, ये छोटा हो गया, ठीक है। इसके बाद ये सिग्नेचर भी आपको चाहिए था तो ये सिग्नेचर आ गया, यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। और कट करने के लिए क्या होता है शॉर्टकट की, कंट्रोल प्लस एक्स करिए या यहाँ पे क्लिक करिए, ये कट हो गया। अब कहाँ पे जाना है आपको, ये नया जो आपने ओपन किया था आपका पेंट, ठीक है, पेंट ब्रश, यहाँ पे जाइए और आप इसको मारिए पेस्ट, ओके, ये पेस्ट हो गया। इसके बाद ये इसको आप ड्रैग करके छोटा कर दीजिए यहाँ पे, ये सिग्नेचर आपका यहाँ पे आ जाएगा, ओके, ये सिग्नेचर यहाँ पे आ गया, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे Thumb लगाना है, Thumb impression लगाना है, तो यहाँ पे इसको बंद करिए, ये Thumb impression को यहाँ पे सेलेक्ट करिए, ये कट, कट के लिए क्या होता है शॉर्टकट की, कंट्रोल प्लस एक्स, और यहाँ पे कंट्रोल प्लस एक्स करने के बाद आपको फिर कहाँ जाना है, उसी आपको पेंट नए वाले पे जाना है और यहाँ पे पेस्ट मार देना है। और इसके बाद इसको आप ड्रैग कर लीजिए, एरो के साथ ड्रैग कर लीजिए और यहाँ पे जहाँ चाहिए आप वहाँ पे लगा सकते हो या अलग-अलग कर सकते हो, ठीक है ना। आपने यहाँ पे ये Thumb और सिग्नेचर दोनों कर दिया, फोटो भी कर दिया। अब इसको यहाँ से जो देखिए यहाँ पे एरो आ रहा है, लेफ्ट राइट एरो आ रहा है, इसको ड्रैग करिए, ड्रैग करने के बाद यहाँ पे जाइए, क्लिक करिए, इसके बाद यहाँ पे क्लिक करके ये ये क्लिक किया हमने, ये देखिए आ गया, ठीक है ना, ऐसा। इसके बाद इसको सेव करना है, तो सेव करने के लिए क्या करो, सिंपली आप सेव करना है आपको, तो आप यहाँ पे सेव पे क्लिक करिए, हमने सेव पे क्लिक कर दिया और सेव करने के बाद कहाँ पे सेव करना है आपको, डेस्कटॉप पे सपोज, तो यहाँ पे जाओ आप डेस्कटॉप पे क्लिक करो और यहाँ पर आप फाइल का नाम दे दो, हमने यहाँ पे दे दिया फोटो प्लस sign और इमेज का नाम हमने दे दिया। किस फॉर्मेट में, अगर बोलता है कि जो आप अपना प्रोफाइल अपलोड करने वाले हैं, फोटो, सिग्नेचर और Thumb, वो जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो अभी देखिए किस फॉर्मेट में हो रहा है, पीएनजी, पीएनजी तो यहाँ पर आप क्लिक करिए, जेपीजी पे क्लिक कर दीजिए, जेपीईजी आ जाएगा और सेव कर दीजिए, ये सेव हो गया। आइए देखते हैं सेव हुआ है कि नहीं हुआ है। ये आपकी फाइल यहाँ पर सेव हो गई है। कहाँ पे हुई है, किस नाम से ये हुई है, देखिए इसको ओपन करिए, ये देखिए आपकी फाइल यहाँ पर सेव हो चुकी है। अब मान लीजिए कि उन्होंने बोला कि साइज इतनी होनी चाहिए, तो आप देख लीजिए कि साइज इसमें कितनी है। तो अगर आपको किसी भी फाइल की साइज देखना है, आपको दो तरीके हैं। आप राइट क्लिक करो, प्रॉपर्टी पे जाओ, ये प्रॉपर्टी सीधे ओपन हो जाएगा, ये ओपन हो गया देखिए। या फिर आप फाइल पे क्लिक करके अल्ट प्लस इंटर प्रेस करिए। क्या? Alt plus enter, alt button plus enter मारेंगे। अभी बता रहा है कि जो फाइल की साइज है तैतीस के बी है। तो अगर कहा जाता है कि भाई तैतीस के बी नहीं चलेगा, वो चालीस के बी से ज्यादा फाइल होगी आपकी फोटो और Thumb सिग्नेचर तभी अपलोड होगा। ऐसा कभी-कभी होता है, लिमिटेशन दे देता है कि जो आपने फाइल अपलोड कर रहे हो और फोटो अपलोड कर रहे हो, सिग्नेचर Thumb अपलोड कर रहे हो, इतने रेंज से इतने रेंज के बीच में केबी में होना चाहिए। अगर ऐसा रेंज दे देता है तो आप उस केबी को, उस इमेज की क्वालिटी को, यानी कि केबी को कितना कम कर सकते हो, कितना अधिक कर सकते हो, कितना पिक्सल, कैसे पिक्सल कम करोगे, ये देखते हैं, ये सीखते हैं, ठीक है। तो पहली बात तो अभी आपने देखा कि ये कितने केबी का है, ये है तैतीस केबी का, ठीक है, लगभग। और इसको ज्यादा करना है, कहता है कि 40 केबी से ज्यादा होना चाहिए और 100 केबी से कम होना चाहिए। तो कैसे करोगे? राइट क्लिक करके आप उसी पेंट में आप ओपन कर लो। पेंट में हमने ओपन किया, इसके बाद यहां पर देखिए रिसाइज ऑप्शन दिया है। रिसाइज के लिए क्या होता है शॉर्टकट की, control plus W, control plus W कर दो आप। अब यहाँ पे पिक्सल कितने पिक्सल चाहिए, अभी देखो 200 पिक्सल है, तो आपको कर दो यहाँ पे 400 पिक्सल कर दो, ठीक है, और कर दो ओके। ओके कर दिया, ये देखो बढ़ गया, ठीक है, बढ़ गया। अब यहाँ पे आइए देखते हैं ये कितने केबी का हो गया। राइट क्लिक किया, प्रॉपर्टी पे गए और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि तिरासी केबी। तो हमने क्या किया, चालीस से अगर सौ केबी के बीच में मांग रहा है तो ये फाइल अपलोड करोगे तो हो जाएगी। इस तरह से हम तीनों चीजों को, फोटो, Thumb और सिग्नेचर को अलग-अलग भी या एक साथ हम कंबाइन करके रख सकते हैं और उसको हम अपनी आवश्यकता अनुसार क्या कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कहता है कि आपको फोटो अलग बनाना है, इमेज आपको Thumb impression अलग रखना है और सिग्नेचर अलग जगह रखना है, तब आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। आप इसको पेंट में ओपन कर लीजिए, हमने ओपन किया, इसको राइट क्लिक किया पेंट में, हाँ दूसरे पेंट में कर लो आप, इसको सेलेक्ट करो, सेलेक्ट करने के बाद ये इमेज हमारा सेलेक्ट हो गया, कंट्रोल एक्स से कट हो गया। अब नया खोल लो आप, यहाँ पे आप ये नया पेंट खोल लो। अब यहाँ पे कंट्रोल प्लस we मारो। अब यहाँ पर जाने के बाद इसको छोटा कर दो, यहाँ पे यहाँ से ड्रैग करके छोटा सा ये हमने ड्रैग किया और ये नीचे से जाके ऊपर की ओर कर दिया, हमने ऐसे कर दिया, ये छोटा है। अब इसको सिंगल सेव कर दो, यहाँ पे गए डेस्कटॉप पे कंट्रोल प्लस एस किया और इसका नाम कर दो फोटो, फोटो नाम से हमने कर दिया। और किस फॉर्मेट सेव करना है वो फॉर्मेट चूज कर लो, इसके बाद सेव कर दो, ये सेव हो गया। देखिए अब देखिए सिंगल इमेज, ये यानी कि इमेज बस सेव हुई है, ये देखिए यहाँ पर। इसी तरह से सभी को क्रॉप कर लो, अलग-अलग आप बना के रख सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपने क्या सीखा कि किसी भी इमेज को आप यहाँ पे कंबाइन कर सकते हैं, अलग-अलग कर सकते हैं और अपनी आवश्यकता के अनुसार उसको आप रिसाइज कर सकते हो। अगर कहता है कि आप इस पे नाम लिखो, नाम भी होना चाहिए, तो अगर आपको केवल नाम बस करना है तो आप इसको ड्रैग करके ऊपर की ओर ले जाओ, इतना आ गया। अब यहाँ पे अगर आपको नाम लिखना है तो आप नाम लिख सकते हो, ठीक है। इसको हम यहाँ से सेलेक्ट करके और ये क्रॉप कर देते हैं, कंट्रोल एक्स कट। अब यहाँ पर जाइए, ए पे क्लिक करिए और यहाँ पर हमने लिखा, ठीक है, और यहाँ पर अपना टेक्स्ट लिख लो, जो भी नाम लिखना है आपको, ठीक है। ये हमने यहाँ पे लिखा W W W dot Examyug dot, तो आप यहाँ पे अपना नाम लिख सकते हैं, जो भी आपको नाम लिखना है। तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा। Okay, thank you for watching.